Hey kiddos, welcome to Ritu's online classes. आज हम करेंगे decimal complete chapter for class five और हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं? decimal का इंट्रोडक्शन, decimal को कैसे पढ़ना है, कैसे लिखना है, उनके नंबर नेम्स, expanded फॉर्म और लाइक और unlike decimal. साथ ही मैं आपको दूंगी थोड़ी सी वर्कशीट्स, वो भी आप सॉल्व करोगे। अब जैसे मैंने यहाँ पे एक प्लेस वैल्यू चार्ट बनाया है, सेवन की प्लेस वैल्यू यहाँ पे हमने वन ली है। अगर हम सेवन को टेन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फिर क्या होता है, सेवन जो है वो लेफ्ट में जंप कर जाता है, सेवेंटी बन जाता है। लेकिन अगर हम इसी सेवेंटी को टेन से डिवाइड कर देंगे तो हमको मिलेगा सेवन। तो यानी कि seven has jump back to the column to the right. तो अब सेवन किस पे आ गया, फिर से वंस पे आ गया। अब हम सेवन को एक बार और टेन से डिवाइड करके देखते हैं। सेवन को फिर से एक कॉलम राइट में जंप करना पड़ेगा। तो अब जो कॉलम सेवन राइट में जंप करेगा उसको हम बोलते हैं tenths, T E N T H S. यहाँ पे एस लग जाता है। सेवन टेंथ एक फ्रैक्शन है जिसकी वैल्यू वन से कम है, तो सेवन बाई टेन को हम सेपरेट करते हैं एक decimal से, पॉइंट से, तो ये हो जाता है ज़ीरो पॉइंट सेवन। अभी और एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। मेरे पास एक फ्रैक्शन है थ्री टेंथ, उसका नंबर नेम हम कैसे लिखेंगे, थ्री टेंथ्स, फ्रैक्शन थ्री बाई टेन, और decimal लिखेंगे तो हम इसको कर देंगे पॉइंट थ्री। अब यहाँ पे हमारे पास एक होल नंबर है जो कि ट्वेंटी फाइव, उसके बाद हमारे पास है फाइव टेंथ, तो five tenth fraction twenty five five by ten, decimal में हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव कर देंगे। अब करते हैं एक वर्कशीट। यहाँ पे ये जो फ्रैक्शंस दिए हैं इनको decimal में लिखना है। तो पहला फ्रैक्शन है थ्री बाई टेन, तो आप देखो वन जो होता है उसकी जगह आ जाता है डॉट, बाकी हम थ्री को एज इट इज लिख देंगे, तो हमारा decimal हो गया ज़ीरो पॉइंट थ्री। इसी तरीके से नाइन बाई टेन है, उसको वन की जगह हम लिखेंगे पॉइंट नाइन, तो zero point nine, zero point seven, zero point six, इसी तरीके से बाकी फ्रैक्शंस को हम करेंगे। अब question number two, write as fractions. आपको दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट टू, तो पॉइंट जो होता है ना उसकी जगह वन आ जाता है और जितने डिजिट्स दिए हैं उतने ज़ीरो आ जाएंगे। तो पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो टू बाई टेन हो जाएगा। ज़ीरो पॉइंट सेवन पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो ये सेवन बाई टेन हो जाएगा। Next question, read and write the number names. इनके आपको नंबर नेम लिखने हैं। सेवन पॉइंट फाइव है ना, तो जो होल नंबर होता है उसको तो हम एज इट इज़ लिखते हैं, पॉइंट की जगह हम एंड लिखते हैं। Five tenth, seven and five tenth, nine and four tenth, eighteen and two tenth, इस तरीके से करेंगे। Next, write in decimal form. Eight tenth, तो टेंथ है तो पॉइंट के बाद पहला डिजिट जो होगा वो एट हो जाएगा।
एक और देखते हैं 135 एंड 5 टेंथ, तो 135 होल नंबर है, 5 टेंथ तो पॉइंट के बाद अगला डिजिट जो होगा वो 5 हो जाएगा। अभी जो हमने decimal सीखे थे वो सिर्फ टेंथ तक थे, 100 भी होता है, 1000 भी होता है। अब एक नंबर लेते हैं 378, ये एक होल नंबर है, इसमें हम 7 की प्लेस वैल्यू की बात करते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पे तो 10 है 7 की प्लेस वैल्यू। अब मैंने दूसरा नंबर लिया 17, तो यहाँ 7 की प्लेस वैल्यू वंस पे है। तीसरा नंबर लिया 9.7, यहाँ पे 7 की place value seven by tenth, seven tenths है। 3.97 लिया, अब प्लेस वैल्यू बढ़ गई, ये हो गया हंड्रेड प्लेस वैल्यू में। नेक्स्ट नंबर हम लेते हैं 6.487, तो यहाँ पे 7 की वैल्यू जो है वो थाउजेंथ में पहुंच गई। तो वो फ्रैक्शन जिनका डिनोमिनेटर 10, 100 या 1000 होता है उनको हम बोलते हैं decimal fractions. ठीक है, एक decimal नंबर में ना दो चीज़ें होती हैं, एक होता है होल नंबर और एक होता है decimal पार्ट। जैसे हमारे पास एक नंबर है 35.015, तो 35 जो है ना ये तो पूरा नंबर है, होल नंबर है। 015 जो है ये decimal पार्ट है। अब अगला नंबर है हमारे पास 3.5, तो इसमें जो 3 है ये तो होल नंबर है, 0.5 जो है ये decimal पार्ट है। नेक्स्ट nine two nine hundred twenty eight point zero zero nine, तो जो 009 है ना ये decimal पार्ट है। तो अगर इसको हमको नंबर नेम्स में लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, 928.009। अब आपको मेरे साथ इन डेसिमल्स को रीड करना है, 5.3, 1.839, 71.8, 182.135। Moving to the next question, write the number names. Last वाले से शुरू करते हैं, 768.135। जब भी decimal नंबर को हम नंबर नेम्स में लिखते हैं तो पॉइंट की जगह एंड आ जाता है, तो आगे का जो नंबर है होल 768 एंड 135 थाउजेंथ हो जाएगा। Decimal के बाद तीन डिजिट हो गए ना, तो थाउजेंथ हो जाएगा। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, सी वाला 45.05, ये है ना 45 तो हम एज इट इज लिख देंगे, पॉइंट की जगह एंड 500, 5 जो है वो सेकेंड डिजिट पे है, इसीलिए हंड्रेड्थ लिखा है हमने। ठीक है, इसी तरीके से बी वाला 11 एंड 700 हो जाएगा, 8257 एंड 8500 हो जाएगा। राइट इन decimal फॉर्म, अब आपको इनको decimal फॉर्म में लिखना है। 57 एंड 700, तो 57.700 टेंथ पे तो कुछ नहीं है तो वहां हम जीरो लगा देंगे, 57.07 हो जाएगा। 60 एंड 100, तो आप लिखोगे सबसे पहले 60, अब हंड्रेड टेंथ पे कुछ नहीं है तो वहां पे हम जीरो लगा देंगे, 1, 60.01 हो जाएगा।
Coming to the next question, write the whole number and the decimal part in each of the following. First is 73.231. तो इसमें whole number क्या है और decimal part क्या है? Whole number point से लेफ्ट साइड वाला, यानी कि 73 is the whole number और पॉइंट के राइट वाला is the decimal part 231. 2 is the whole number, 537 is the decimal part. Moving to the next question, write the decimal in words. किसी भी decimal नंबर को नंबर नेम्स में लिखना और वर्ड्स में लिखना दोनों अलग-अलग है। जैसे पहला वाला है 468.103, ये हो गया वर्ड्स में हम इसको लिख रहे हैं। 647.003 वर्ड्स में। अगर हम इसको नंबर नेम्स में लिखते तो 647 एंड 3000 हो जाता। ये डिफरेंस याद रखना। नेक्स्ट, राइट एज decimal. तो अब आपको इसको decimal में लिखना है। 15 और 3 बाई टेन है तो 15 तो होल नंबर है, पॉइंट थ्री बाई टेन तो थ्री टेंथ प्लेस पे लिख देंगे। नेक्स्ट 101 12 हंड्रेड पे है तो 101.12 हो जाएगा। Now easy way to convert fractions into decimal, एक इजी तरीका है। जैसे हमारे पास एक नंबर है 67 बाई हंड्रेड, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि डिनोमिनेटर में कितने ज़ीरो हैं। यहाँ पे डिनोमिनेटर में हमें दो ज़ीरो दिए हैं ना, तो हमने पहले न्यूमरेटर लिख लिया 67, उसके बाद राइट साइड से हम जंप करेंगे और जितने ज़ीरो हैं उतना जंप करेंगे। तो दो ज़ीरो हैं तो दो जंप करेंगे, तीन ज़ीरो होते तो तीन जंप करते। जैसे कि 27 बाई थाउजेंड है, ठीक है, इसमें तीन ज़ीरो हैं तो हमने पहले न्यूमरेटर लिख लिया। अब हम तीन जंप करेंगे, बट हमारे पास तो दो ही नंबर है, तो तीन जंप कैसे करेंगे? जहाँ पे कुछ नहीं होता ना वहाँ पे हम ज़ीरो लगा देते हैं, तो हो गई ना तीन जंप, तो आंसर हो जाएगा 0.027। Next question, write in decimal forms. अब हमको नाइन बाई हंड्रेड को decimal फॉर्म में लिखना है। पहले न्यूमरेटर लिख लो, फिर ज़ीरो काउंट करो कितने ज़ीरो हैं, दो ज़ीरो हैं तो दो जंप करनी है। अब नाइन के बाद तो हमारे पास डिजिट है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, एक जगह पे ज़ीरो लगाएंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा 0.09। Next question, write as fraction. 0.67 है। So the first step is numerator में जो नंबर हमको दिया है हम वो लिख लेंगे 67। अब पॉइंट की जगह पे हमने लगाया 1 और जितने डिजिट है उतने हमने ज़ीरो लगाए, तो यहाँ पे दो डिजिट थे, दो ज़ीरो, 67 बाई हंड्रेड। लास्ट वाला देखते हैं, एफ वाला 0.017, तो न्यूमरेटर में 17 आ जाएगा और नीचे आ जाएगा 1000 क्योंकि तीन डिजिट है। अब देखते हैं expanded form of decimal. यहाँ पे एक नंबर है 72.983। अब हमें इसकी एक्सपैंडेड फॉर्म करनी है, तो 72 की तो इजी है। 72 का हम कैसे करेंगे, 70 प्लस 2 और जो decimal के बाद वाले नंबर है उनकी एक्सपेंडेड फॉर्म आप कैसे करोगे? नाइन टेंथ है ना, तो nine by ten, eight hundred place पे है तो एट बाई हंड्रेड, और थाउजेंड प्लेस पे थ्री है तो थ्री बाई थाउजेंड। तो seventy plus two plus nine by ten plus eight by hundred plus three by thousand. Now fill in the blanks. हमको इसकी प्लेस वैल्यू बतानी है। 17.25 में 2 की जो वैल्यू है वो टेंथ प्लेस पे है, टी एच एस लगाना है। इसी तरह से फोर्थ की वैल्यू भी टेंथ है, थ्री की वैल्यू जो है वो हंड्रेड्थ प्लेस पे है, सेवन की थाउजेंड्थ प्लेस पे है और ज़ीरो की टेंथ प्लेस पे है। अब हमको एक्सपैंडेड फॉर्म करनी है 149.356, तो 100 प्लस 40 प्लस 9, 3 के नीचे 10 आएगा, 5 के नीचे 100 आएगा और 6 के नीचे 1000 आएगा। इस तरीके से एक्सपैंडेड फॉर्म बाकी सारे आप अपने आप करना। Next question, write in decimal form. 5 plus two tenth three hundred seven thousand, तो 5 के बाद हम decimal लगाएंगे और टेंथ प्लेस पे 2 लिखेंगे, हंड्रेड प्लेस पे 3 लिखेंगे एंड थाउजेंड प्लेस पे 7 लिखेंगे। नेक्स्ट 70 प्लस 3, तो इसको तो इजी आप 73 लिखो। टेंथ प्लेस पे 9 लिखेंगे, हंड्रेड प्लेस पे हमको कुछ नहीं दिया तो हम 0 लगा देंगे और थाउजेंड प्लेस पे हम 8 लिख देंगे, तो 73.908। सी और डी आप अपने आप करना। Like and unlike decimal. Like decimal क्या होते हैं? वो decimal नंबर्स जिसमें decimal के बाद वाली नंबर ऑफ डिजिट्स बराबर हों। अगर सब में एक है तो सब में एक ही डिजिट होनी चाहिए, वो Like decimals होते हैं। लेकिन अगर decimal के बाद वाली नंबर ऑफ डिजिट्स कम या ज़्यादा, किसी में 2, किसी में 3, किसी में 4, तो वो unlike decimals होते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 2 देखो, 1.043, 3 है decimal के बाद, 81.861, 9.500, सब में आप देखो 3 ही डिजिट्स हैं decimal के बाद, तो ये Like decimals हैं। अब जैसे आप थर्ड में देखो 0.1, 15.38, एक में एक है, एक में दो, एक में तीन, ये Like decimal नहीं है। तो अगर same number of decimal places हैं तो Like decimal है, अगर same number of decimal places नहीं है, डिफरेंट है, तो unlike decimal है। और पता है हम unlike decimal को Like decimal में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देखो पॉइंट के बाद एक डिजिट है और यहाँ पॉइंट के बाद तीन डिजिट है, तो ये unlike decimal है। तो तीन डिजिट यहाँ है तो यहाँ पे भी हमको कितनी करनी पड़ेंगी, 0.7 में भी हमको तीन डिजिट करनी पड़ेंगी। तो हम 7 को एज इट इज़ लिखेंगे और उसके बाद दो डिजिट और लगा देंगे, तो ये बन जाएगा 0.700 और यहाँ पे तो ऑलरेडी थ्री डिजिट्स हैं 0.361, तो दोनों हो गए ना बराबर। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो 1.4 एक डिजिट, 30.8 एक डिजिट और इधर तीन डिजिट हैं, तो हमको तीनों में तीन तीन डिजिट करनी है तब ये Like decimal बनेंगे, तो बाकी जगह हम जीरो लगा देंगे। 1.400, 30.800, 5.418।
Next worksheet है encircle the pair of like decimal. Like decimal वाले को आपको सर्कल करना है। I guess अब आप कर पाओगे। आपको बस देखना है decimal के बाद नंबर ऑफ डिजिट्स जो है वो बराबर होनी चाहिए, ठीक है। Next question, convert into a group of like decimal. अब इनको भी आपको Like decimal में कन्वर्ट करना है। तो आप देखो मैक्सिमम जो है वो तीन डिजिट हैं, तो 1.8 को भी हमको तीन डिजिट करना होगा, 17.26 को भी हमको तीन डिजिट करना होगा तो 260 हो जाएगा। 5.01 को भी हमको थ्री डिजिट्स में कन्वर्ट करना है तो 5.010। अब तीनों में, आई मीन चारों नंबर्स में तीन तीन डिजिट्स हो गई, तो now this is a like decimal. इसी तरीके से बाकी सारे आप खुद करना। Now the chapter is complete and don't forget to like, share, subscribe. Bye bye.